इस वर्ष करवा चौथ एक नवंबर दिन बुधवार को है और चंद्रोदय है आठ बजकर के बीस मिनट में। इस दिन जो है सौभाग्यवती स्त्रियाँ अपने पति के दीर्घायु एवं स्वस्थ शरीर के मंगल की कामना करती हैं और यह पति पत्नी के बीच में अगाध प्रेम, पूर्ण समर्पण की भावना को लेकर के करवा चौथ का ये व्रत आता है और इतनी श्रद्धा से सौभाग्यवती स्त्रियाँ करती हैं, कई दिन पहले ही पूजा प्रारंभ कर देती हैं। अंत में यह संकल्प ही करती हैं कि हम अपने पति के प्रति मन, वाणी, कर्म से समर्पण की भावना रखेंगे। इसकी कथा यह है कि एक समय जब अर्जुन इंद्रकील पर्वत पर गए थे, लौट करके काफी समय तक नहीं आए, द्रौपदी अत्यंत चिंतित थी। उस समय भगवान श्री कृष्णचंद्र जी आकर के और द्रौपदी को इस करवा चौथ के व्रत का विधान बताया और पूजन किया और कहा, हे द्रौपदी, तुम इस करवा चौथ का व्रत करके चंद्रदेव को अर्घ देना, इससे शीघ्र ही तुम्हारी मनोकामनाओं की पूर्ण होगी और श्रेष्ठ सौभाग्य की प्राप्ति होगी। और द्रौपदी ने सुंदर उस व्रत को किया और उसे श्रेष्ठ सौभाग्य प्राप्त हुआ। जो है इस प्रकार से ये करवा चौथ का व्रत में जो है सुंदर यह उनके लिए विशेष प्रेरणादायक यह व्रत समय लेकर के आता है कि सौभाग्यवती स्त्रियां अपने पति के प्रति पूर्ण समर्पण की भावना रखे, मन वाणी कर्म से, और उसके पति के प्रति पूर्ण समर्पण की भावना।